हेलो दोस्तों, देखिए आज हम एक ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जो कभी भी स्टॉक केवल ऊपर ही जाता और याद रखिए जब भी ये स्टॉक नीचे गिरता है ना तो नीचे गिरने के बाद ये स्टॉक भागता जरूर है। मतलब ये जो गिरावट है ना ये सीजनल गिरावट होती है। सीजनल गिरावट का मतलब समझ सकते हो, ये नेचर के ऊपर डिपेंड होता है, जैसे मौसम चेंज होता है। ऐसा बात नहीं है कि इसका प्रोडक्ट के डिमांड में गिरावट आ जाती है, सीजन की वजह से होता है। स्टॉक बहुत ही अच्छा, हर साल आपको मैं आपको बोलना चाहता हूँ यहाँ पर कुछ ना कुछ आपको नया ग्रोथ देखने को मिलता है। न्यू ग्रोथ की बात की जा रही है, जिसका क्वार्टर रिजल्ट भी अभी बहुत शानदार आने की मतलब बहुत अच्छा खासा है, अब जिसकी वजह से आपको स्टॉक मार्केट में तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो पहले तो देखना पड़ेगा कि क्वार्टर रिजल्ट तो सभी कंपनी के आते हैं, जो हम क्वार्टर रिजल्ट पे फोकस कर रहे हैं क्या वो अच्छी कंपनी के हैं या फिर नहीं है करके। अब नीचे देखोगे तो देख सकते हैं मेरा ये न्यू यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है हाई क्वालिटी स्टॉक। तो यहाँ पर वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। बहुत ही छोटा है, बहुत ही छोटा चैनल है और यहाँ पर एक्सपीरियंस के साथ आपको हर, अ, सारी चीज़ें आपको बना के बताई जाती है। तो यहाँ पर सारे वीडियो अपलोड करके बताना स्टार्ट कर दिए, तो आप यहाँ पर देख सकते हो चैनल को सब्सक्राइब करके। तो चलो देखो, आज मैं आपको सबसे पहले कंपनी का नाम नहीं बताऊँगा। देखो इस चैनल का मेन पर्पस क्या है, knowledge plus stock. Knowledge plus stock आपको बताना। देखो नॉलेज अगर आपको मिल जाएगी तो स्टॉक आज कल परसों जब भी खरीदना चाहो आप खरीद सकते हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं रहेगी। देखो अब आज के रेट में आप सोचो कि एसी का डिमांड क्या है, कूलर का डिमांड क्या है, नहीं सही से पता चलता है। देखो किसी कंपनी के प्रोडक्ट के बारे में अगर आपको पता चल रहा है कि भाई इसका जो प्रोडक्ट है वो एक्सेलेंट है, आंख बंद करके इंसान जो है उस कंपनी में पैसा लगा सकता है, क्योंकि उसको इस व-, इससे मतलब नहीं है शेयर का प्राइस 500 है या फिर 800 है या फिर 10 रुपये है। हाँ, क्वालिटी होना चाहिए भाई, प्रोडक्ट जो होना चाहिए ना कस्टमर सेटिस्फैक्शन देना चाहिए। अभी देखोगे यहाँ पर आपको बताया जा रहा है, यहाँ पर देख सकते हैं एसी के बारे में हम यहाँ पर जो हम क्या कर रहे हैं, डेटा इकट्ठा कर रहे हैं इंटरनेट से। अब यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि आने वाले 2050, 2050 में, अभी तो 2021 चल रहा है भाई, है कि नहीं, लेकिन फिर भी आप देखते हो गर्मी बहुत ही ज़्यादा रहता है। हम्म? तो आज करके डेट अगर आप देखोगे तो लगभग पिछले 2 साल पहले सिम्फनी, सिम्फनी जो है एक बहुत बड़ा स्टॉक्स बन गया, एक मल्टी बगर स्टॉक बन गया जो बहुत छोटा सा हुआ करता था। क्यों? क्योंकि पहले एसी था, उसने सबसे पहले क्या किया, इंडिया में कूलर ला दिया और बहुत ही सस्ते वैल्यूएशन में ठंडी हवा प्रोवाइड कर दिया। इस वजह से अगर हम देखेंगे पूरे वर्ल्ड में डिमांड क्या चल रहा है भाई, ये जो सारे प्रोडक्ट है, एसी हो गए, कूलर हो गया और भी बहुत सारे हैं, उनका डिमांड क्या चल रहा है। देखो रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में आपको बताया जा रहा है, देख सकते हैं इसका ग्राफ भी ऊपर जा रहा है। उसके बाद ब्राजील में देखना चाहते हैं, मैक्सिको में देखना चाहते हैं, यूरोप में देखना चाहते हो, तो सभी का ग्राफ देखोगे तो सभी का ऊपर जा रहा है। हाँ अभी देखोगे तो ये देखिए ये ग्राफ कैसे जाता है, देखो यहाँ से ऊपर गया, फिर देखिए यहाँ पर थोड़ा सा फ्लैट हो जाता है, ये जो रेंज है ना ये फ्लैट हो जाता है। ये होता क्या ना, सीजनल, सीजनल डिमांड आ जाता है। सीजनल का मतलब देख सकते हैं, हो सकता है भाई ठंडी का मौसम आ जाता हो। अभी देखोगे बिहार में तो बहुत ज़्यादा ठंडी लगती है, वेस्ट बंगाल में देखोगे तो बहुत ज़्यादा ठंडी लगती है, तो भाई एसी का डिमांड तो फिर गया। तो उसलिए क्या होता है, सीजनल इफेक्ट देखने को मिलता है। फिर देख सकते हैं मैक्सिको आपको देखने को मिला, जापान देखने को मिला, इंडोनेशिया देखने को मिला, नॉर्थ, अ, नॉर्थ अमेरिका, अमेरिका देखने को मिला। साथ में यहाँ पर देखेंगे तो इंडिया भी है, इंडिया के साथ साथ चाइना भी है। मतलब यहाँ पर बहुत सारे ऐसे और भी हैं, और भी हैं, ऐसी बात नहीं है, बहुत सारे ऐसे हैं जहाँ पर देखोगे एसी का डिमांड जो है केवल बढ़ता जा रहा है और बताया भी जा रहा है कि 2050 तक यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जो है डिमांड बढ़ चुका होगा। तो क्या ऐसे प्रोडक्ट वाले स्टॉक्स में पैसा लगाना सही है। इन फ्यूचर अगर आप लंबे समय के निवेशक को ध्यान से, अगर आप लंबे समय के निवेशक को अगर मान लेते हैं कि भाई अगर आप 20 साल के लिए पैसा लगा रहे हो, 10 साल के लिए पैसा लगा रहे हो, तो सोचो अभी 2020 है और यहाँ पर आपको 2020 मान लेते हैं तो दो सौ, दो हज़ार पचास तक आपको बताया जा रहा है। अगर आप 20 साल और रुक जाते हैं तो 2040 हो ही जाता है, तो आपके पोर्टफोलियो में काफ़ी अच्छा मुनाफा देखने को मिलेगा। अब आपको पता चल गया होगा कि अगर मैं स्टॉक को लंबे समय के लिए रखता हूं तो कोई परेशानी देखने को नहीं मिलेगी। कंपनी का नाम आपके सामने blue star, अपकमिंग इवेंट आपको बताया जा रहा है, क्वार्टर फोर का जो रिजल्ट आने वाला है यहाँ पर आपको टाइम बताया जा रहा है, सही है। तो क्वार्टर फोर के रिजल्ट की वजह से ये स्टॉक में आपको जो है तेज़ी देखने को मिलेगी। लेकिन याद रखिए यस्टरडे आपको गिरावट देखने को मिला था, क्योंकि अभी देखिए कोविड में दो चीज़ें चल रही है भाई। कोविड की वजह से यहाँ पर ऐसे ऐसे वाले प्रोडक्ट नहीं चल रहे, क्यों क्यों नहीं चल रहा है, हर जगह लॉकडाउन कर दिया गया है और नहीं तो भाई जो भी है घर में ही रहना, इधर उधर नहीं जाना। अभी आपको बेसिक नीड चाहिए, वांट नहीं चाहिए। लेकिन अगर हम लंबे समय की डिमांड देखते हैं तो देख सकते हैं ये स्टॉक ने काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिटर्न निकाल के दिया। देखोगे तो लगभग काफ़ी अच्छा रिटर्न निकाल के दिया। आप सोचने की कोशिश करेंगे ये स्टॉक जब भी भागा गिरता है, जब भी भागा गिरता है, जब भी भागता है गिरता है। ये क्या होता है, सीजनल इफेक्ट पड़ता है। सीजन जैसे जैसे चेंज होता रहता है और सारे स्टेट में अलग अलग टाइप का जो थोड़ा ये होता है मौसम होता है उस वजह से। लेकिन फिर भी अगर हम देखेंगे तो स्टॉक सारे लेवल को तोड़ के एक ना एक नया हाई लेवल क्रिएट करता रहता है। तो इस कंपनी के ऊपर हम इस वजह से फोकस कर रहे हैं। तो वो नहीं तो देख सकते हैं वोल्टास भी है, इसका भी बहुत सारे एसी वगैरह आते हैं, कूलर वगैरह आते हैं। तो इसका भी अगर शेयर का प्राइस देखोगे तो देख सकते हैं कहाँ था, लगभग तेरह रुपये के आसपास था और बीच में थोड़ा बहुत गिर गया था, चार रुपये के आसपास हो गया था। देख सकते हैं उसके बाद कितना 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 बड़ा गिरावट देखने को मिला। और याद रखिए भाई ये सब चीज़ में आपको थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिलती है मिलती है क्योंकि ये सीजनल इफेक्ट पड़ता है। और देखो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि स्टॉक को अभी खरीदना, लेकिन सीजनल इफेक्ट जब आपको देखने को मिले ना तो आप अच्छा खासा प्रॉफिट कर सकते हो। देखो भाई अगर आपको चौबीस हज़ार परसेंट का, पच्चीस हज़ार परसेंट का अगर आपको रिटर्न देखने को मिला, देख सकते हैं अच्छा है कि नहीं है, twenty four twenty five thousand percent का आपको रिटर्न देखने को मिला, तो और क्या चाहिए भाई, इतना तो मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा है, अच्छा है भाई। आपने कभी सोचा है कि भाई मेरे पोर्टफोलियो में कभी मान लेते हैं कि दस हज़ार परसेंट का रिटर्न होना चाहिए? नहीं सोचते हैं ज़्यादातर लोग, लेकिन यहाँ पर आपको मिल रहा है ट्वेंटी फोर थाउजेंड परसेंट का रिटर्न। अगर आप लंबे समय के लिए ऐसे स्टॉक्स पे, ऐसे प्रोडक्ट पे ध्यान देते हो तो सोच लो, पहले फील करो क्या आपको गर्मी लगती है, लगती है। क्या आपको एसी चाहिए? तो हाँ चाहिए भाई। कूलर चाहिए? नहीं चाहिए। अगर पैसे नहीं वो अलग बात है, लेकिन फिर भी डिमांड आती है ना, डिमांड आती है। जो टेन थाउजेंड कमाने वाले हैं या ट्वेंटी थाउजेंड कमाने वाले हैं उनको भी चाहिए, लेकिन वो अफोर्डेबल नहीं हो पाता है। तो मैं बता रहा हूँ आज blue star के बारे में, क्यों? क्योंकि इसके इवेंट है, क्वार्टर है। और देखो मैं बोल दे रहा हूँ अगर ऐसे स्टॉक्स में आपको गिरावट देखने को मिले ना, देखो ये स्टॉक कहाँ तक गया था, लगभग ये आठ सौ रुपये तक स्टॉक गया था, फिर नीचे कहाँ तक आ गया था ये स्टॉक, तो फिर देख सकते हैं चार सौ रुपये तक आ गया था, बिल्कुल फिफ्टी परसेंट गिरावट। याद रखो अगर ऐसे, अगर मान लेते हैं ऐसे स्टॉक्स में अगर आपको मान लीजिए फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट का अगर गिरावट देखने को मिले तो आप ये मत बोलिएगा कि भाई स्टॉक में गिरावट हो रही है या कंपनी खराब है, आप ये बोलिएगा सीजनल इफेक्ट पड़ने के कारण हमें एक और मौका मिला है खरीदने के लिए, समझने की कोशिश करिए। और जैसे सीजनल इफेक्ट खत्म होगा मार्केट में बहुत बड़ी तेजी देखने को मिलेगी।
और भी ये कंपनी बहुत ज़्यादा अगर देखोगे तो वो भी काम वगैरह करती है। देखोगे यहाँ पर आप देख सकते हैं हर एक चीज़ के बारे में का, का, ये काम करती है। एयर प्योरीफाई हो गया, एयर कूलर हो गया, वाटर प्योरीफाई हो गया और जो कोल्ड स्टोरेज वगैरह हो गया, ये सारी चीज़ों के लिए कंपनी काम करती है। तो ये अगर देखोगे तो भविष्य इसका बहुत सही है भाई। भविष्य देखो आजकल के डेट में जितना ग्लोबल वार्मिंग आपको देखने को मिला, इतना ज़्यादा हीट प्रोड्यूस हो रहा। अगर आप मान लो अगर आप चुपचाप बैठे हो, अगर आप चुपचाप बैठे हो कुछ ना बोल रहे हो फिर भी, और अगर कहीं भी आप ट्रैवल करते हो तो पक्का आपको गर्मी देखने को लगती है, है कि नहीं है? अगर आप बाई वॉक भी जाते हो तो आपको गर्मी देखने को लगती है। ये क्या होता है कि भाई इतना ज़्यादा हीट हो गया कि इंसान को ठंडी चाहिए ही चाहिए। अब उसके लिए इंसान ठंडा आ, क्या चाहिए भाई, मतलब आ, जो ठंडी ठंडी चीज़ें चाहिए, या तो पानी हो, या तो फिर मौसम हो, इन्वायरमेंट हो, रूम हो, ऑफिस हो, बिल्डिंग हो, या बड़े बड़े जो कंपनी हो, वो सब सभी काम यही करते हैं जहाँ पर भी आप देखना चाहते हो। और ये इतनी बड़ी भी कंपनी नहीं है, लेकिन एक नॉर्मल टाइप में आप बोल सकते हैं लगभग एट थाउजेंड के आसपास मार्केट कैप है। लेकिन हाँ, इसका मार्केट कैप धीरे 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 बढ़ता जा रहा है, घट तो नहीं रहा है। यहाँ पर कंपटीशन भी बहुत कम है भाई, कंपटीशन भी यहाँ पर देखोगे तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको केवल दो ही कंपनी देखने को मिल रही है। यहाँ पर देख सकते हैं इसका जो पेयर कंपैरिजन, जो कंपटीशन आपको देखने को मिला, दो ही कंपनी आपको देखने को मिल रही है। सही है, एयर कंडीशनर के लिए आपको बताया जा रहा है, इंडस्ट्री है जो इंडस्ट्री एयर कंडीशनर के लिए बताया जा रहा है। तो देखो डिमांड बहुत ज़्यादा है और कंपटीशन थोड़ा कम है, तो प्रॉफिट होने का चांसेस बहुत ज़्यादा रहता है यहाँ पर। अब देखेंगे कंपटीशन, देखो यहाँ पर हमने कंपटीशन आपके सामने लाया, तीन कंपनी है, तीनों का देखने के लिए यहाँ पर मैंने आपको क्या किया, जितने भी फाइनेंशियल पेयर थे उसके मैंने आपको चार्ट लगा दिया। यहाँ पर चार्ट से पता चल जाएगा साफ साफ कौन से कंपनी के पास कितना ज़्यादा एबिलिटी है। blue star देखोगे तो सबसे ज़्यादा हाई पे चल रहा है, हाई पे नहीं चल रहा, अगर आप ध्यान से देखने की कोशिश करोगे तो यहाँ से देखिए ये थोड़ा थोड़ा ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, ध्यान से देखिए थोड़ा थोड़ा ऊपर जाने की कोशिश करा, ये था blue star. और जो दो कंपनी आपको देखने को मिल रही है साथ में, जो मैंने सिम्फनी के बारे में बताया था, ये तो काफ़ी छोटा है भाई, ये बहुत नीचे है। और ये जो आपको देखने को मिला ये भी एयर कंडीशन के लिए, तो ये भी मिडिल में है। मतलब यहाँ पर जो अभी जो टॉप में चल रहा है भाई वो केवल blue star ही देखने को मिला है। या तो स्टॉक मार्केट में रिटर्न की बात कर लो, या तो फिर कस्टमर सेटिस्फैक्शन की बात कर लो, आउट ऑफ मार्केट में हर जगह पर आप देखना चाहो तो यही कंपनी अभी आपको मतलब अच्छी कंपनी की बात की जा रही है, क्वालिटी वाली की। और कंपनी का प्रॉफिट भी होता है। यहाँ पर देखोगे ऑपरेटिंग रेवेन्यू तो पहले थ्री थाउजेंड था, फोर थाउजेंड हो गया, फिर देख सकते हैं यहाँ पर फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड हो गया, फाइव थाउजेंड हो गया, फिर फाइव थाउजेंड यहाँ देख सकते हैं थ्री हंड्रेड के आसपास, लेकिन यहाँ पर आपको देखने को मिला फोर थाउजेंड के आसपास। इस बार प्रॉफिट कम हो चुकी है भाई, प्रॉफिट कम हो चुकी है। आपको पता है ये कोविड की वजह से कहीं जाना नहीं है भाई, ये सारी चीज़ें आप नहीं ले सकते, क्योंकि भाई अभी केवल बेसिक नीड ही चाहिए, केवल बेसिक, बेसिक नीड। अगर आपको बाहर भी जाना तो पास होना चाहिए आपके पास। और अदर इनकम भी कंपनी के पास है, तो अदर इनकम में भी सेम चीज़ आपको देखने को मिल रही है। तो यहाँ तो इसमें क्या पता चल रहा है कि कंपनी का इनकम अभी थोड़ा सा कम हुआ, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम मौके की तलाश में रहेंगे, बाय ऑन डिप करने की कोशिश करेंगे, या तो फिर धीरे धीरे छोटे छोटे अमाउंट में स्टॉक भी खरीदने की कोशिश करेंगे, तो वो भी सही रहेगा। और इस कंपनी के बारे में देखेंगे भाई, असेट के बारे में देखेंगे, देखें करंट असेट देख सकते हैं यहाँ पर आपको बताया जा रहा है, और टोटल असेट हम देखेंगे यहाँ पर। तो अगर हम डायरेक्ट टोटल असेट और टोटल डेट देख लेंगे जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट देखने को लिए लग रहा है, तो पहले यहाँ पर देखेंगे, पहले यहाँ पर कितना था लगभग 2016 में 2500 के आसपास, 2600, 3200, थ्री थाउजेंड थ्री फिफ्टी हो गया, three thousand four hundred, three thousand five hundred, मतलब टोटल असेट बढ़ता जा रहा है धीरे धीरे। और यहाँ पर डेट देखोगे तो पहले तो था, अभी तो जीरो हो गया। अच्छी बात है भाई, डेट ना रहे, और क्या दिक्कत की बात है। कंपनी डेट फ्री हो जाए तब तो और सही रहेगा, रिस्क बिल्कुल कम हो जाएगा तब इस तरीके से। और ये सारे चीज़ों को भाई स्केल अप करने में हेल्प करता है अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा और भी बहुत सारे ऐसे हैं जो वो लोग हेल्प करते हैं। ये सारी चीज़ों का डिमांड बहुत है, मानता हूँ भाई, क्योंकि फील होता है, ऐसी चीज़ों से फील होता है। तो मैं आपको बोलूँगा एक बार देख लीजिए, अगर आपको लगता है कि ये सारी चीज़ों में भविष्य है 2050, देखो भाई कोई भी चीज़ लॉन्ग टर्म के लिए खरीदो, मैं नहीं बोल रहा हूँ भाई शॉर्ट टर्म के लिए खरीदो। क्वार्टर रिजल्ट के मुझे पता है अगर क्वार्टर रिजल्ट अच्छा आया तो भाई हो सकता है कंपनी में दो चार दिन या पाँच दिन या एक हफ्ते तक आपको तेज़ी देखने को मिले, फिर अप डाउन अप डाउन होना स्टार्ट हो जाएगा। इससे अच्छा है कि लॉन्ग टर्म के लिए पैसा लगाओ तो ज़्यादा बेटर देखने को मिलेगा। अगर आपको प्रोडक्ट पसंद आया, देखो अगर आप कोलगेट करते हो तो कोलगेट का शेयर खरीदो, याद रखो। अगर आप कोलगेट नहीं करते तो मत खरीदो भाई। अगर आप मैगी खाते हो तो कंपनी हिंदुस्तान यूनिलीवर का शेयर खरीदो, नेस्ले का शेयर कर दो, नेस्ले का जिसका प्रोडक्ट है भाई उसका कर दो। उसी तरीके से जिसका प्रोडक्ट है उसका शेयर खरीदो। ऐसा नहीं कि आप प्रोडक्ट खरीद रहे हो भाई ब्लू blue star का और भाई एसी खरीद रहे हो आप किसी और चीज़ का, वोल्टास का खरीद रहे हो, तो जो पसंद है वो खरीदो, लेकिन वही कंपनी में आप पैसा भी निवेश करो। तो मेरे हिसाब से ऐसी चीज़ों का डिमांड तो 2050 तक, मतलब मैं आपको बता दूं 2050 तक तो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, और तब तक तो शेयर मुझे लगता है कि कम से कम 25 से पचास हज़ार परसेंट तक आपको रिटर्न दे देगा। अगर आप केवल पचास हज़ार या साठ हज़ार रुपया भी लगा देते हो सही तरीके से लंबे समय के लिए, तो आने वाले भविष्य आपका जो होगा बहुत बड़ा होगा, बहुत सिक्योर होगा, बहुत अच्छा होगा। मैं बोलूँगा एक बार आप अपने हिसाब से देख लो, अगर कुछ गलत लगा तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। फाइनेंशियल एडवाइस से ज़रूर कंसल्ट करें। यहाँ पर केवल नॉलेज प्लस स्टॉक का नाम बताया जाता है बस।